तो आज इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं अबाउट power BI के 6 ऐसे हैक्स और ट्रिक्स के बारे में जो आपको डेफिनेटली हेल्प आउट कर सकते हैं इन your job. या आप एक फ्रेशर हो, आपको कुछ भी नहीं पता है power BI में, तो स्टार्ट करने के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो स्टार्ट करेंगे वीडियो को, चलेंगे अपने स्क्रीन पे, सारी चीज़ें आपको प्रैक्टिकल बेसिस पे शो करने वाला हूँ एंड डेफिनेटली आप फॉलो आउट करना एंड सारी चीज़ें अप्लाई करके देखना, तभी आपका वो आउटकम तभी मिल पाएगा, ठीक है। तो उसका ज़रूर आप लोग देखना। स्टार्ट करते हैं वीडियो को, लाइक कॉमेंट कर देना भाई ताकि आपको सब कुछ मिले। तो सबसे पहले टिप के साथ the very first thing यहाँ पे आप देख सकते हो, I have opened my Power BI, यहाँ पे खुला हुआ है Power BI and this is my data set. अगर मैं डेटा सेट अपना एक ही डेटा सेट को यूज करके हम सारे ट्रिक्स देखने वाले हैं ताकि आपको सब कुछ में डिफरेंस समझ में आए और आपको समझ में आए तो क्या किस लिए है, ठीक है, कौन सा टिप किस लिए है, कौन सा टिप किस लिए है, ठीक है। तो डेफिनेटली तो एज you can see यहाँ पे एक सेल्स का डेटा है, बेसिकली एक शॉप का सेल्स का डेटा है, CSV file है जो डायरेक्टली मैंने गूगल से डाउनलोड करके रखा हुआ है। एज you can see here यहाँ पे रो आईडी है, ऑर्डर प्रॉपर्टी है, डिस्काउंट है, ऑर्डर, अब ये सारी चीज़ें हैं। अब मेरे को सबसे पहली चीज़, मेरे को कुछ यहाँ पे टिप्स करना है कि भैया मेरे को ना सबसे पहले मैं अपने पावर क्वेरी में जाने वाला हूँ। तो पावर क्वेरी इसी का क्या नाम है वो है, that is environment है जिसपे आपको सारी चीज़ें आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, क्वेरीज लिख सकते हो बेसिकली power BI में ही। तो सपोज अब मेरे को ना सारे कॉलम्स देखने हैं। सपोज मेरे को एक केस आता है जहाँ पे मैं काम कर रहा हूँ, मेरे को केस आता है कि हाँ भाई मेरे को ना रो नंबर 10 का ना सारा कॉलम देखना है कि हाँ भाई क्या देखना। तो ऐसे कर करके मेरे को हर बार ऐसे स्क्रॉल कर करके देखना पड़ रहा है और मेरे को याद भी नहीं रह रहा है भाई क्या लिखा हुआ है क्या नहीं लिखा हुआ है। तो मैं कॉपी पेन पे लिखूंगा नहीं, कॉपी पेन पे नहीं लिखूंगा। What I can do, I can just tap on 10 number and मैं क्या कर सकता हूं, I can see here bottom में आपको सारा एक जगह वर्ड आपको और यहाँ पे वर्टिकली आपको सारा डेटा मिल जाता है ऑफ the column number 10। यहाँ पे देख रहे हो ना, you will be getting all the things. This is the first tip. आपको सारी चीज, जैसे आप रो आईडी पे जाते हो, एडिट क्वेरी पे जाओगे, पावर क्वेरी के अंदर ही आप टैप करके जैसे ही जाते हो आपको डायरेक्टली वो सारी चीजें मिल जाती है। That is the first tip. अब इसी पावर क्वेरी में दूसरा टिप क्या है ना कि भाई आपके सामने सारा डेटा है और जैसे कि आप देख पा रहे हो that is my data set is very big, I am having number of columns are there, number of columns है। तो डेफिनेटली आप इसमें इस टिप में क्या कर सकते हो, इसमें आपको देखना है कि कॉलम कौन कौन से है मेरे डेटा सेट में। तो कंट्रोल प्लस जी जैसे ही आप दबाते हो तो आपके सामने सारे कॉलम्स आ जाते हैं। Whatever columns are there in this particular data set you will be seeing this. And suppose मेरे को उस कॉलम पे जाना है कि हाँ भाई मेरे को उस कॉलम का डेटा देखना है, कस्टमर आईडी देखना है, प्रॉफिट देखना है, एनीथिंग। सपोज मैं प्रॉफिट देखना चाहता हूँ, I will double clap on this and I can see ये कॉलम है मेरा जिसमें मेरा सारे प्रॉफिट का डेटा हुआ है, ठीक है। तो ये आपका टिप नंबर 2 था। टिप नंबर 3 क्या कहता है कि भाई सपोज मान लो that I want to see that suppose मेरे पास एक ये है, that is my data is there, ठीक है। अब मेरा डेटा है, मेरे को ये देखना है कस्टमर आईडी है, उसके बाद ये सारी चीजें हैं। अब मेरे को उन कस्टमर्स का डेटा देखना है या उन लोगों का डेटा देखना है। यहाँ पे एक कंट्री कॉलम था जिसपे सपोज मान लो मेरा कंट्री है, अब कंट्री के बेसिस पे या स्टेट के बेसिस पे मैं क्या करना चाहता हूँ, स्टेट के बेसिस पे मैं देखना चाहता हूँ न्यूयॉर्क में कितने लोग हैं। तो मैं क्या करूंगा, I will tap on the New York, right click करूंगा, टेक्स्ट फिल्टर पे जाऊंगा, I can say equal to कोई भी फिल्टर मैं लगा सकता हूँ। अब मेरे को देखना है न्यूयॉर्क वाले कौन है, तो न्यूयॉर्क वालों पे इक्वल्स लगा दूंगा। मेरे पास जो सारा डेटा आ जाएगा that will be of New York. And आप यहाँ पे क्वेरी पे देख पा रहे हो, ये फॉर्मूला पे that you will be seeing here, that is table dot selected rows, and यहाँ पे आपका कॉलम लगा हुआ है, वो सारे स्टेट प्रोविंस दे दो तो न्यूयॉर्क में है, मतलब सारा डेटा दे दो, that means, ठीक है। तो ये आपके 3 टिप्स है, that is on the Power Query. Power Query के ऊपर 3 टिप्स बता दें। अब 3 टिप्स हम लोग देखने वाले विजुअलाइजेशन के ऊपर, और ये जो सारी चीजें मैं बता रहा हूँ आपको, वो टेक्निक्स और ये टिप्स, ये सारी चीजें आपको धीरे धीरे आएंगी, प्रैक्टिस करते रहो। एंड डेफिनेटली आजकल सर्टिफिकेशंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे इसका पावर बीआई का खुद का माइक्रोसॉफ्ट का सर्टिफिकेशन जो आप कर सकते हो, PL 300 करके इसका एग्जाम होता है, जिसमें आप Microsoft certified Power BI data analyst associate बन सकते हो एंड आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। एंड डेफिनेटली अगर आपको उसके प्रिपरेशन करनी है तो ये कोर्स आप रेफर कर सकते हो, that is Power BI certification course, जो कि प्रॉपरली बनाया गया, डिजाइन किया गया है for the PL 300 exam, and you can become a Microsoft certified Power BI data analyst, ठीक है। तो you can ace this exam and this is the best part of it. आपको जैसे ही आप ये कोर्स खत्म करते हो 14 डेज के अंदर अगर आपका क्लियर नहीं होता है वो, if you fail to clear the exam you will get 100% refund. वो सारी चीजें यहाँ पे लिस्टेड और दिखाते हैं। अदर देन that यहाँ पे आप देखो कॉम्प्रिहेंसिव करिकुलम है, प्रॉपरली एग्जाम के बेसिस पे ही, एग्जाम को मद्देनजर रखते हुए सब कुछ डिजाइन किया गया है। And it is for fresher students, professionals, जिनको कोई नॉलेज नहीं है पावर बीआई की, वो भी डायरेक्टली स्टार्ट कर सकते हैं। डायरेक्टली इस कोर्स में एनरोल करके 4 दिन के अंदर एग्जाम रेडीनेस, आप एग्जाम डायरेक्टली दे सकते हो 4 दिन के अंदर। और ये वीकेंड्स पे होता है, सैटरडे संडे, सैटरडे संडे पे होता है, तो आपको कोई भी अदर दिमाग मतलब अदर आपको टाइम निकालने की जरूरत भी नहीं पड़ती है। एंड आपको प्रैक्टिस टेस्ट भी दिए जाते हैं, that is when this is included in this particular course only, जिसमें आपको प्रैक्टिस टेस्ट दिए जाएंगे, जो कि आपको ये फायदा होता है ना कि जब भी आप कोई भी एग्जाम देने जाओ तो आपको पहले से पता होता है किस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछा जा सकते हैं। The mocks will be there, proper mock, जिससे आप एकदम रेडी हो जाओगे एग्जाम के लिए एंड वो कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाता है। तो डायरेक्टली आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी, आप डायरेक्टली जाके एनरोल कर सकते हो। अदर देन that यहाँ पे आप देखो that is the exam is very very, मतलब ये सर्टिफिकेशन कोर्सेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा क्रेडिबिलिटी देते हैं, because I am also Databricks certified data engineer, तो मेरे को पता है कि यहाँ कितना क्रेडिबल, कितना डिफरेंस वो मेक करता है, कितना ज़्यादा वैल्यू लेकर आता है, वो सारी चीज़ें, ठीक है। तो वो डेफिनेटली मैटर करता है। These kind of certificates are really very important and वो आपके स्किल सेट को वो करते हैं, वैलिडेट करते हैं, तो वो सारी चीज़ें होनी चाहिए। Certificates are really very important. उसके बाद ये इनका करिकुलम है, that is आपको स्टार्ट किया जाएगा with the introduction to PL 300 exam के बारे में कुछ भी नहीं पता है तभी भी आपको बताया जाएगा सारी चीज़ें। अदर देन that आपको डेटा प्रोफाइलिंग के बारे में, डेटा क्लीनिंग, ट्रांसफॉर्मिंग, लोडिंग के बारे में, data modelling, DAX calculation, everything you will be studying from here. और आप कैसे एक एनहांस कर सकते हो अपने रिपोर्ट्स को, वो भी आपको बताया जा रहा है, डैशबोर्ड्स कैसे बना सकते हो, वो सारी चीज़ें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सब कुछ बताया जा रहा होता है। अदर देन that इनका सर्टिफिकेट ऐसा दिखता है, ऐसा कुछ दिखता है that you will be getting if you complete this exam and you complete clear this test. Other than that इनका कोहर्ट जो है जल्दी जल्दी चालू हो रहा है, 27, 28 And 4th and 5th, these are the dates. तो जल्दी जल्दी एनरोल कर लो and this is the time basically. जो 4 दिन का आपको ट्रेनिंग है वो इसी टाइम के बेसिस पे स्टार्ट होता है। सैटरडे संडे, सैटरडे संडे, 2 सैटरडे संडेज आपको देने हैं, that's it, आपका कोर्स हो गया। एंड अदर देन that ये इनका फीस स्ट्रक्चर है 28,000 रुपीज प्लस जीएसटी जो उनका फीस स्ट्रक्चर है। एंड इसमें आपको स्टार्टिंग में मैंने बताया था ना, if you fail to crack this exam, जो PL 300 test है, अगर 14 दिन आपको कोर्स कंप्लीट किए, 14 दिन के अंदर अंदर अगर आपने टेस्ट क्लियर नहीं कर पाए या फेल हो गए तो आपको 100% मनी बैक गारंटी, आपको सारा पैसा रिफंड कर दिया जाता है। तो यहाँ पे ये आपको सारी चीज़ें बताई, तो डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी लिंक दे दिया है, जाके अभी एनरोल कर लो। देरी किस बात की है, अगर आपको अपने स्किल सेट्स में अपने रेज्यूमो को और ज़्यादा अपस्किल करना और ज़्यादा क्रेडिबल बनाना है तो डेफिनेटली ये प्रोफाइल में आपको एडअप करना चाहिए। अपने लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके तुरंत जाके एनरोल कर सकते हो। अभी अब नेक्स्ट ट्रिक क्या है कि सपोज मेरे पास एक डेटा सेट है एंड यहाँ पे मैंने एक बार चार्ट बनाया हुआ है, that is bar graph बनाया हुआ है बेसिकली, एंड यहाँ पे मेरी सारी सिटी और sales, sum of sales listed है। तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, सबसे पहली चीज़ I will be removing all the cities, मेरे को नहीं चाहिए, I will be making it simple, ठीक है। तो मैं बॉस्टन डाल देता हूँ, बॉस्टन बॉस। अब देखो यहाँ पे लिस्टेड है, that is what are the sum of the sales, and ये मेरी 4-5 सिटीज़ हैं। अब बेसिकली मेरे को क्या करना है, मैं चाहता हूँ कि मेरे न्यूयॉर्क अलग कलर में आए क्योंकि ये हाईएस्ट है, और मेरा जो भी और सिटीज़ हैं अदर सिटीज़ वो अलग कलर में आए, because अभी क्या दिखा रहा है, अभी सारा ब्लू कलर में दिखा रहा है। तो what I can do, I can keep the filters. यहाँ पे मैं जा सकता हूँ, I can choose this, I can go to the formatting and इस पे टैप करके I can down go on this one, and मैं कैनवस सेटिंग्स में या कहीं पे यहाँ पे आता है, that is I can filter my cards, ठीक है। मैं अपने कार्ड्स को, मैं अपने टेक्स्ट को, everything I can filter out, background add कर सकता हूँ, that all things can I do. तो यहाँ पे मैं जाऊंगा and I will be changing those things. अब जैसे विजुअल्स पे आओगे एंड यहाँ पे कॉलम्स में जाओगे तो it will give you option कौन सी कैटेगरी पे आप अप्लाई करना है। I don't want to apply to all the categories, I only want to apply to the New York. तो न्यूयॉर्क पे जैसे ही टैप करोगे and just change it first कि हाँ आप कौन सा चेंज करना चाहते हो, तो you can see here यहाँ पे और सारे जो कलर्स हैं वो अलग कलर के हैं, New York is of another colour, ठीक है। तो ये एक तरीका होता है जिससे आप डिफरेंशिएट कर सकते हो डेटा के बीच में। अब यहाँ पे मान लो आपका डेटा पड़ा हुआ है, that is there are so many data and ये बस टेक्स्ट होते हैं कि आप ड्रैग एंड ड्रॉप करते हो तो सम मेजर्स इसको बेसिकली कहते हैं, जिसमें आपको क्या कर सकते हो, the sum is there and it is distributed, आप डिस्ट्रीब्यूटेड है। आपको क्या करना है, आपको अलाइन करना है, तो आपको ना ये ऐसे ऐसे करके एक एक करके ये रेड कलर का ये जो लाइन आता है ना, ऐसे ऐसे करके अलाइन करना पड़ता है। सपोज आप ये नहीं करना चाहते हो, suppose my data is like this and I want to align it automatically, तो मैं क्या करूंगा, I will tap like this, I will go to a format, I go to the align and I will say कि हाँ भाई पहले मिडल में सेंटर कर दो लाइक this, ठीक है। उसके बाद फिर मैं क्या कहूंगा कि लेफ्ट साइड में राइट साइड में आप सेंटर कर सकते हो, ठीक है, it depends, ठीक है। आप हॉरिजॉन्टली भी डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो, it will align it, ठीक है। Similarly what you can do, you can just tap on this और आप क्या कर सकते हो, you can go here and you can align like this, ठीक है। तो ऐसे करके आप अलाइन कर सकते हो, you can choose, you can play with this and whatever is required आप उसके हिसाब से यहाँ पे अपना अलाइन कर सकते हो डेटा।
अब सिक्स्थ वाली जो टिप है वो है सबसे ज़्यादा मज़ेदार, that is यहाँ आप देख सकते हो, that is here is a graph। यहाँ पे एक बार ग्राफ है और एक लाइन ग्राफ है, ठीक है, और यहाँ पे कुछ यहाँ पे डिटेल्स हैं, ठीक है। तो अब मेरे को क्या करना है, मेरे को थोड़ा बैकग्राउंड वगैरह ऐड करना है, because sometimes क्या होता है, आपने देखा होगा ऑनलाइन वगैरह भी लोग बैकग्राउंड और अपने इनोवेटिव, मतलब अपना जो होता है ना दिमाग के थ्रू, क्रिएटिविटी के थ्रू चीज़ों को और ज़्यादा बेटर बनाता है, because reports are all about that, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, you can go to the visualization। अब मेरे को क्या करना है, मेरे को बैकग्राउंड में अपना बैकग्राउंड डालना है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, कैनवस के बैकग्राउंड में ऐसे करके अपना इमेज फिट कर सकते हो। You can go here, you can tap on this background और यहाँ पे आप डायरेक्टली, ठीक है, ट्रांसपेरेंसी जैसे ही कम करोगे आपको वो फोटो दिखने लगेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो I can see this photo here, and ये आप अकॉर्डिंगली ऊपर सेट कर सकते हो, और you can do one thing, आप कैनवस पे भी सेट कर सकते हो, you can also do, मतलब वो अकॉर्डिंगली आप ऊपर सेट कर सकते हो एंड ऐसे करके जो भी रिक्वायरमेंट्स है आपकी वैसे वो फोटो दिखने लगेगी। तो वो भी डेफिनेटली आपको हेल्प करता है, मतलब वो थोड़ा आपको रिपोर्ट को और बेटर दिखाता है, तो वो भी आप कर सकते हो। अदर देन that wallpaper की तरह इसको सेट करना है, वॉलपेपर की तरह भी सेट कर सकते हो। It all depends कि आपको कैसे शो आउट करना है, कैसे यूज करना है उस पर्टिकुलर इमेज को। तो ये सारी वीडियो थी एंड डेफिनेटली अगर आपको सर्टिफिकेशन करना है तो आपको ऑलरेडी एक पर्टिकुलर कोर्स बता दिया है, वो डेफिनेटली जाके आपको पूरा स्क्रैच से सिखाएंगे भी और कोर्स के लिए रेडी करवा देंगे। वो सारी चीजें बहुत ज्यादा हेल्प करती हैं आपको जॉब लेने में, ठीक है। तो यही सारी वीडियो थी, यही सारी चीजें थे। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी चीजें हम लोग रेगुलर बेसिस पर लेकर आते रहते हैं। लाइक कमेंट करके शेयर जरूर करो दोस्तों के साथ, एंड जो भी घुसना आते हैं इन सारी फील्ड में डेफिनेटली उनको शेयर आउट करो। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय। ध्यान रखना, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, डेफिनेटली जाके आपको टैप करके आपको फायदा ही होगा। Bye bye.